नमस्कार, मैं Dr.Swati S.Mishra आप सभी का अपने चैनल swats passion पे वेलकम कर रही हूँ। आज जो ये वीडियो है वो अब थोड़ा सा रिसर्च पब्लिकेशन को लेकर के है। लगातार मैं सोशियोलॉजी के कंटेंट को लेकर के अपने वीडियोस को बना रही हूँ, अलग-अलग कंटेंट को मैं यूज़ कर रही हूँ। बट बेसिकली, अ, क्या है कि हम मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर ना अभी-अभी एमए क्लियर कर रहे हैं या फिर वो पीएचडी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। तो आगे, अ, अब बहुत, बहुत बड़ा चैलेंज है ना कि हमें अपने रिसर्च पेपर्स को पब्लिश कराना। जैसे कुछ मेरे सब्सक्राइबर ने मेरे मेल पे भेजा कि क्या मैंने मैम ये पेपर सही बनाया है कि नहीं, या what are the process of research paper publication, इस तरह के बहुत क्वेश्चन हैं। तो मैं, मुझे लगा कि मैं कुछ दिन आपको Research methodology के चीज़ों को बताऊं। आज का जो वीडियो है आप यहाँ देख सकते हैं Research Paper Publication, एक जनरल आउटलुक को मैं लेकर के आई हूँ कि आप समझिए कि किसी भी अपने रिसर्च पेपर को आप जब पब्लिश कराएंगे तो उसके पीछे आपको कौन से स्टेप्स फॉलो करने होंगे, ठीक है। अ, क्योंकि हमें अभी आप नए-नए इस फील्ड में आए ना तो आपको पता ही नहीं है। जैसे बहुत ज़्यादा, अ, दिक्कत होती है कि रिसर्च पेपर को हमें कैसे पब्लिश कराना है, और अगर अभी से आप थोड़े फेक रिसर्च की तरफ चले गए, रिसर्च पेपर्स पब्लिश कराने के जो फेक तरीके हैं, अगर आप उसमें अभी से कदम रख लिए तो बिल्कुल बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाएगी। हम लोग के समय में भी ऐसे ही चैलेंजेस हम लोग को भी फेस करने को मिला था। तो अपने एक्सपीरियंस को लेकर के तो मैंने सोचा कि आपकी वो प्रैक्टिस होनी चाहिए कि आप अभी से जब अपने रिसर्च पेपर को पब्लिश कराएं तो आपको क्या, अ, अ, तरीके अडॉप्ट करने होंगे, क्या प्रोसेस आपको अडॉप्ट करने होंगे एंड ऑल, ये सारी चीज़ें आपको देखनी होंगी। तो चलिए आज हम लोग इसी वीडियो पे कंसंट्रेट करते हैं। बेसिकली मैं इस वीडियो में आपको Research Paper Publication के स्टेप बताऊंगी और साथ में मैं कोशिश करूंगी आपको ये बताने के लिए impact factor, एक बहुत, अ, नाम हम सुनते आ रहे हैं कि impact factor, impact factor, उसका बेसिकली मैं यहाँ पर कैलकुलेशन नहीं बताऊंगी। अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे कि मैम impact factor पे अलग से वीडियो बनाइए तो वो डेफिनेटली मैं बनाऊंगी, बट, अम, वो भी एक स्टेप है तो उसके बारे में बताऊंगी। तो इस वाले वीडियो में Research Paper Publication और impact factor, और आगे के वीडियो में जब आप रिसर्च पेपर लिखना शुरू करते हैं तो आपको क्या, अ, मतलब आप, आपको क्या, अ, तरीके अडॉप्ट करने होंगे, आपको बेसिकली क्या, क्या इनपुट डालना होगा, वो सारी चीज़ें मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। उसकी भी तैयारी मैंने शुरू कर दी है कि इस टाइम, अ, इस समय मैं आपको कुछ जल्दी जल्दी कुछ वीडियोस को दे दूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी रीच बढ़े आपके तक।
है कि if you want to publish your research paper in social sciences, sciences और इवन इन इंजीनियरिंग सब्जेक्ट, ये बेसिकली ये जो है ना वो सभी सब्जेक्ट्स के लिए है। तो आप, आप, आपके, आप अपना पेपर आर्ट्स में, ह्यूमैनिटीज़ में, सोशल साइंसेज में, इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स में अगर अपना पब्लिश कराना चाहते हैं पेपर, तो आपको क्या करना होगा, ये सभी स्टूडेंट्स को ये चीज़ करनी होगी। First you have to determine which field you are interested in. देखिए मैं शुरू से कहती हूँ कि अभी से ही आप अपने इंटरेस्ट एरिया को चूज कर लीजिए। इतना एम्फसाइज होके हम लोगों को किसी ने नहीं बताया था, इस वजह से बहुत प्रॉब्लम भी होती है। अ, जब आप एमए में आ गए हों, एमए फाइनल ईयर में आपको डिसर्टेशन करना होता है। डिसर्टेशन बहुत जगह पे, जैसे हमारे यहाँ बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में डिसर्टेशन है, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में डिसर्टेशन है, सारे सारे यूनिवर्सिटीज़ में मेरे ख्याल से पीजी में डिसर्टेशन है। डिसर्टेशन में मतलब हम छोटा रिसर्च करते हैं, but all the we follow all the steps of PhD, सारे स्टेप्स फॉलो करते हैं, बट हमारा जो रिस्पॉन्डेंट होते हैं कम होते हैं, हमारा एरिया जो होता है वो स्मॉल होता है एंड ऑल, ये सारी चीज़ों को हम देखते हैं, ठीक है। तो आप जैसे ही पीजी फाइनल ईयर में गए एंड you have to, आपको करना है डिसर्टेशन, तो तभी से आप अपने जो रिसर्च एरिया है ना, आपका जो स्पेशलाइजेशन होगा आगे चल के, उसको डिसाइड कर लीजिए। मैं यहाँ पर सोशियोलॉजी वालों के लिए बता रही हूँ कि अगर आपको अर्बन सोशियोलॉजी में इंटरेस्ट है, रूरल सोशियोलॉजी में इंटरेस्ट है, सोशियोलॉजी ऑफ क्राइम में इंटरेस्ट है, sociology of crime and deviance में इंटरेस्ट है, आपको सोशियोलॉजी ऑफ इन्वायरमेंट में इंटरेस्ट है, अ, किसी भी, अ, सोशियोलॉजी ऑफ डेवलपमेंट में इंटरेस्ट है, किसी भी एरिया में आपको इंटरेस्ट है, तो आप अभी से उसी ओर जाने लगिए। मतलब आपका डिसर्टेशन भी उसी पे होना चाहिए, आपकी थीसिस भी उन्हीं, उसी पे होना चाहिए, आपका जो Research Paper है उसी पे होना चाहिए। कोशिश करिए सेमिनार भी आप उसी पे अटेंड करें, ये सारी चीज़ें आपको उसी पे करनी होंगी। प्लीज़ इस पे आप फोकस ज़रूर करिए। मैं अपने सारे सब्सक्राइबर को ये बता रही हूँ। आगे चल के यही ये लाइन लिखी है कि आप अपने, अ, पहले तो इंटरेस्ट एरिया को समझिए कि आपका क्या इंटरेस्ट एरिया है, what is your interest area, ठीक है। वो इंटरेस्ट एरिया समझने के बाद से आपके उसी इंटरेस्ट एरिया में कौन-कौन से journals पब्लिश हो रहे हैं, आपको फिर उन journals को देखना होगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हर journal में हर चीज़ पब्लिश हो जाती है, नेवर। जैसे विमेन, अगर जेंडर स्टडीज़ आपका है, विमेन स्टडीज़ है, तो जेंडर स्टडीज़ और विमेन स्टडीज़ के, अ, जो, अ, journals होते हैं वो अलग होते हैं। आपका इन्वायरमेंट है तो आपका अलग है, आपका चाइल्ड एजुकेशन पे है तो वो अलग है, सोशियोलॉजी ऑफ एजुकेशन पे आपका है तो उसके journals अ-, अलग हैं। तो you have to find the journals according to your interest area, okay.
देन आपको क्या करना है, then must read about 5 और 10 papers published by the journals in the last 5 to 10 years to be familiar with the type of publication, writing skill and format. ठीक है, क्या कहा जा रहा है ये बात, ये बात ये कही जा रही है कि जैसे ही आप अपने journal को फाइंड आउट कर लिए कि यस मेरा जेंडर स्टडीज़ है और जेंडर स्टडीज़ में ये journals publish हो रहे हैं, आप उस journals को उठाइए, उसमें जो आर्टिकल्स publish हो रहे हैं कब तक, पिछले 5 से 10 सालों तक, 5 साल का भी आप देख लेंगे दैट इज इनफ। पिछले 5 साल में आप कोई भी रैंडमली 5 से 10 आर्टिकल सेलेक्ट कर लीजिए and you have to spend your times almost 1 month time to read it. ठीक है, वो सारे आर्टिकल्स को आपको फिर रीड करना होगा। तभी ये रीड क्यों करने वाली बात कही है तो आपको लग रहा होगा मैम वो, वो तो वेस्टेज ऑफ टाइम है, नेवर, क्योंकि आप देखेंगे कि वो journal किस तरह के फॉर्मेट को अडॉप्ट कर रहा है, किस तरह की राइटिंग को अडॉप्ट कर रहा है, किस तरह के आपके Publication आ रहे हैं। जब आप वो 5 से 10 journals पढ़ लेंगे तो आपको पता चलेगा कि yes that is the style of that particular journal, that is the format of that particular, क्योंकि हर के फॉर्मेट अलग-अलग होते हैं, तो रेफरेंस लिखने के फॉर्मेट अलग होते हैं और मेथोडोलॉजी लिखने के फॉर्मेट अलग होते हैं, अलग-अलग चीज़ें हैं, आगे मैं बताऊंगी। फिर उसके बाद से you can access the website of publisher and submit your manuscript according to their guidelines. उसके बाद से आप जैसे ही सेलेक्ट कर लेंगे journals, आप उसके अकॉर्डिंग अपने, अ, 5 टू 10 पेपर्स पढ़ लेंगे और पेपर पढ़ने के बाद आप अपने पेपर को भी उसी के अकॉर्डिंग फॉर्मेट कर लेंगे। जब ये सारी चीज़ कर लेंगे, उसका फिर तरीका अलग है कि आपके Research Paper में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, आप प्लेजरिज्म कैसे टेस्ट करेंगे, that all are different part. फिर आपका जब पेपर रेडी हो गया, आप उस पर्टिकुलर journal के वेबसाइट पे जाएंगे। वेबसाइट जाने के बाद आप ये एक ऑप्शन आता है कि सबमिट योर मैन्यूस्क्रिप्ट हेयर, तो वहाँ पर आप अपना मैन्यूस्क्रिप्ट मतलब, अ, एक शॉर्ट जिसमें आप सारी चीज़ें लिख करके कि, अ, मतलब शॉर्ट में लिखा जाता है कि मेरा ये टाइटल है, मैंने ये मेथोडोलॉजी अडॉप्ट की है, ये मेरा एरिया है और मेरा मे-, मेजर जो क्वेश्चंस हैं, रिसर्च क्वेश्चंस और हाइपोथेसिस ये है, and my major con-, um, conclusion and suggestion is this this this. ये आप लिख करके एक मैन्यूस्क्रिप्ट, होल Research Paper नहीं, मैन्यूस्क्रिप्ट आप वहाँ पर सबमिट कर देंगे जैसा उसने गाइडलाइन दिया, बिकॉज हर Research Paper के गाइडलाइंस बिल्कुल अलग-अलग होते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं फिर।
उसके बाद से आपको क्या करना है कि research paper can be submitted to an independent journal with ISSN और to be conference proceeding having ISBN। अब आपको कहाँ Research Paper सबमिट करना है, यूँ ही कहीं नहीं कर देना है Research Paper सबमिट, है ना, कि जो मिल गया आपको कर देना है, ऐसा नहीं है। उस पर्टिकुलर journal का अपना ISSN नंबर होगा या फिर ISBN नंबर होगा, दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। आई उस पर्टिकुलर journal अगर है तो वो ISSN नंबर होगा, और अगर कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग है, कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग मतलब कि कोई सेमिनार हुआ हो और उसमें पेपर मांगे गए हों और वो पेपर से फिर बुक पब्लिश कर दी जा रही हो, तो that is called conference proceeding, तो वो उसमें ISBN नंबर होता है। अब मैं थोड़ा सा आपके साथ यहाँ पर ISSN नंबर और ISBN नंबर के बारे में बात करती हूँ। सभी लोग नॉर्मली हर बुक के पीछे ISSN नंबर जान जाते हैं, और जब पूछ दो, मतलब आप एकेडमिक है ना, you are now academician, you qualified your PG, now you are in, um, research, और आपको ISSN नंबर नहीं पता। बहुत कॉमन भाषा है कि ISSN number and ISBN number, पर अगर एक्चुअलिटी में बात की जाए ना तो बहुत कम लोग को पता होता है कि what is exactly ISSN number, ISSN and ISBN। Okay, तो यहाँ शॉर्ट में मैं थोड़ा सा बात कर ले रही हूँ। ISSN मतलब क्या होता है? International standard serial number. Okay, ISSN का फुल फॉर्म अब आप नहीं भूलेंगे ना, क्या है? International standard serial number. It is a national and international standard for serial publication. मतलब लगातार जो पब्लिकेशन हो रहे हैं तो उसके लिए निर्धारित है राष्ट्रीय स्तर पर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। ISSN नंबर जो है it is always a 8 digit code, ठीक है, ये 8 डिजिट कोड होता है यूज टू आइडेंटिफाई क्या करने के लिए, you newspaper, journals, magazines, periodical of all kinds and all media, print and electronic. मतलब प्रिंट में भी अगर कोई इस तरह की journals आ रहे हैं या इलेक्ट्रॉनिक आ रहे हैं, आजकल देखते हैं ना, आजकल आपके जो रिसर्च पेपर्स होते हैं वो सारे इलेक्ट्रॉनिक चलते हैं, मतलब उनको प्रिंट फॉर्म में आपको नहीं मिलेगा। If you have to show, um, your research paper you have to print, आपको प्रिंट कराना पड़ेगा, बट प्रिंट फॉर्म में नहीं मिलते। और कुछ journals आपके पास प्रिंट फॉर्म में अवेलेबल हो जाते हैं। तो whether the journal is in print form और electronic form, there always be a ISSN number. It is always a 8 digit number. और उस 8 डिजिट को हम 2 ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं, 4 डिजिट 4 डिजिट, ठीक है। और वो 4 डिजिट 4 डिजिट बीच में हाइफन से सेग्रीगेट हुआ रहता है। ये आप देख रहे हैं जहाँ पर मैंने सर्कल किया है, ठीक है। That is about ISS. इससे ज़्यादा मैं नहीं बता रही हूँ यहाँ पर। इफ़ यू नीड तब मैं I S S, I S N के बारे में डिटेल बताऊंगी। अब now we are moving to I S B N. I S B N जो होते हैं वो मैंने बताया कि कॉन्फ्रेंस प्रोसीडिंग्स में या जो बुक्स आते हैं उसमें I S B N number use किया जाता है, international standard book number. Okay, I S N, I S B N international standard book number identifies the registrant as well as the specific title, edition and format. ये सारी चीज़ें होती हैं। For more than 13 years ISBNs were 10 digit long. ठीक है, आज से मतलब जब शुरू हुआ ये तो 13 साल तक लगभग जो ISBN number होते थे वो 10 डिजिट के होते थे, पर जनवरी 2007 से ये 13 डिजिट के फॉर्मेट में आ गया। ठीक है, याद रखिएगा बिफोर 2017 ये 10 डिजिट के होते थे, आफ्टर 2007, सॉरी 2007, जनवरी 2007 ये 13 डिजिट के में आ गए हैं। ओके, आगे मूव करते हैं। अब मैं यहाँ पर बनाई हुई, बनाई हुई हूँ ISBN का। देखिए ISBN ये जो ये पूरा दिया हुआ है, सॉरी एक मिनट, हाँ ये जो पूरा दिया हुआ है ये देखिए पूरा 13 डिजिट का नंबर है यहाँ तक। इसमें से जो पहला डिजिट होता है नाइन, मतलब 3 डिजिट जो होते हैं 9 7 8, ये tell us that this is an ISBN। ये बताता है कि ये ISBN है, मतलब 9 7 8 से शुरू हुआ तो ये बताएगा ISBN, ये बुक जो है वो ISBN है। ओके, फिर जो नेक्स्ट सिंगल डिजिट होता है, जैसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया ISBN का, इसी तरह हर बुक के ISBN अलग होते हैं, बस शुरुआत वही होता है 9 7 8। 3 जो है वो कंट्री और लैंग्वेज को बताता है, जिस देश से बुक पब्लिश हुई है और लैंग्वेज की, वो आपको डिजिट, ये सेकंड वाला डिजिट बताता है, मतलब हर कंट्री के अकॉर्डिंग ये डिजिट बदल जाती है। डेफिनेटली जो अगला 2 डिजिट है, ये जो 16 मैंने लिखा है यहाँ पर, ये पब्लिशर के बारे में बताता है। फिर आगे जो 6 डिजिट है ये title, edition and format of book बताता है, और लास्ट जो है वो चेक डिजिट बताता है। ठीक है, ये मैंने यहाँ से सोर्स करके लिया हुआ है। अब बिलो बार कोड, अब एक बार कोड होता है, मैं आगे उसका इमेज यहाँ पर लगाई हूँ। बार कोड के नीचे E N number, group, publisher, title, check digit, ये सारी चीज़ें होती हैं। ठीक है, मैं यहाँ पर आपको दिखा देती हूँ एक बार ISBN का, ये है ना, दिख रहा है ना, इसमें देखिए ये ISBN इस तरह का रहता है। ऊपर का, ऊपर की चीज़ों को मैंने बता दिया कि ये क्या-क्या चीज़ें हैं, और नीचे ये जो, जो बार कोड के नीचे जो नंबर है इसमें E N, E A N number, group, publisher, title और फिर चेक डिजिट, ये सारी चीज़ें होती हैं। ओके, आप मेरे ख्याल से समझ गए होंगे इस चीज़ को।
फिर मैं बैक करती हूँ कि अब हम लोग उस पर चल रहे हैं कि हमारा क्या प्रोसेस होना चाहिए कि after the manuscript is submitted you have to address the comments made by the several reviewers. अब आप, आप जब मैन्यूस्क्रिप्ट आपकी सबमिट हो गई तो आपके पास, अ, कमेंट्स आते रहेंगे अलग-अलग रिव्यूअर्स के। जैसे अभी मैंने एक, अ, एक, अ, एडिटेड बुक आ रही है तो उस पर, अ, मैंने अपना पेपर भेजा है, ठीक है। उस पेपर को भेजने के बाद से दो बार मेरे पास आ चुका है। एक तो प्लेजरिज्म टेस्ट होता है कि आपका 15% से ज़्यादा प्लेजरिज्म नहीं होना चाहिए, प्ला-, तो फिर मेरा थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था तो फिर मेरे पास कमेंट आए, फिर मैं उसको सही कर रही हूँ। तो इस तरह से प्रोसेस होते रहते हैं। ओके, ये मैंने समझा दिया। अब आगे बढ़ते हैं कि the paper is the paper is accepted and published after it is finally revise. उसके बाद, अ, रिव्यूअर्स के कमेंट्स आएंगे, फिर आपका पेपर फाइनली, अ, सबमिट हो जाएगा। जो जो आपके पास कमेंट आएंगे उसके अकॉर्डिंग आप करेक्शन करते चलेंगे तो पेपर फाइनली एक्सेप्ट हो जाएगा और फिर आप फाइनली पब्लिश हो जाएगा। बधाई आप सभी को, ईश्वर करे आप सभी इस प्रयास में सफल हों, क्योंकि पेपर पब्लिकेशन में बहुत बहुत टाइम लग जाता है, 2 महीने का प्रोसेस, 3 महीने का प्रोसेस, पर क्या जल्दीबाजी है, साल में 1 या 2 पेपर भी पब्लिश हो गया तो वो एक जंग जीतने के बराबर है। और इसी तरह से टारगेट भी यूजीसी रखता है, ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा ज़्यादा रख देता है कि आप उसको कर ही नहीं पाए। आप कभी अप्लाई कर रहे हैं Assistant Professor के लिए तो इतना ज़्यादा एपीआई मांग दे रहा है पेपर में कि आप कर ही नहीं पाए, ऐसा नहीं है। दैट वो प्रैक्टिकल है, वो वही चीज़ रखे हैं जो प्रैक्टिकल है, ठीक है। ये सोर्सेज मैंने इस किताब से ली है, बहुत स्टैंडर्ड बुक है, बहुत स्टैंडर्ड। इसी से मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपको चीज़ें दूँ। Research methodologies for beginners, Penn Stanford public, publishing house है, और इसके जो राइटर हैं बड़ा बहुत टफ नाम है, ल्यूकनहार्ट किटसैकॉन, किटसैक, किटसेकॉन जो भी है, सॉरी अगर गलत बोल रही हूँ। अब आगे हम लोग बात करते हैं impact factor की, ठीक है। अब ये कौन सी चिड़िया का नाम है, impact factor, impact factor, जैसे बहुत सारे एक चला है, तो impact factor बहुत चला है कि आपके जो Research Paper का जितना अच्छा, मतलब आपके journals का, ये journal पे होता है, जिस journal का जितना ज़्यादा impact factor होगा आपको उतने पॉइंट्स आपके Research Paper पे मिलेंगे। अब क्या है कि we should not send our papers to Predatory journals and publishers as well as, as per Jeffrey Beall's list. ये क्या है, देखिए एक होते हैं Predatory journals, ठीक है।
Jeffrey Beall's list, तो जेफरी बेल्स ने एक लिस्टिंग की है, उसमें उन्होंने Predatory journals को डाला है। Predatory journals मतलब जो कह, कहा जाता है कि लीगल journals नहीं है। अभी मैं पूरा Predatory journals के बारे में आगे बताने वाली हूँ, तो इतना समझिए कि जेफरी बेल्स ने Predatory journals की लिस्ट बनाई है और हमें उन Predatory journals में नहीं जाना है, ठीक है, सीधा समझ में आया? तो वो टर्म क्या होता है, predatory journals. Okay, we should send it to authentic journals having an impact factor. हमें उन authentic journals के पास अपने Research paper को भेजना है जिनके authentic impact factor हो। अब समझते हैं कि what is impact factor, क्या है impact factor. Impact factor is a measure of the frequency with which the average article published in a given scholarly journals has been cited in a particular year and often used to measure or describe the importance of particular journal to its field. Impact factor क्या है? ये वो बताता है कि आपके जो आर्टिकल पब्लिश हुए हैं वो एक साल में कितने बार अलग-अलग जगह पे साइटेड हुए हैं, मतलब बाकी लोगों ने जब अपना आर्टिकल लिखा तो आपकी चीज़ों को कितना साइट किया, ठीक है, आपका Research Paper, अ, कितनी जगह साइटेड हुए हैं, उससे उस journals की का impact factor बढ़ते जाता है। Okay, impact factor was originally developed by Eugen Garfield, ठीक है, यूगेन गारफील्ड ने impact factor को डिस्कवर किया है, ये याद रखिएगा, यूगेन गारफील्ड। ओके, इन्होंने इस impact factor को डिस्कवर किया है। एंड और ये, अ, गारफील्ड कौन थे? ये इंस्टीट्यूट ऑफ साइंटिफिक इंफॉर्मेशन से जुड़े हुए थे, जो कि अब इसको हम, अ, क्लैविरेट, अम, क्लै-, अ, क्लैरिवेट, अ, एनालिस, एनालिटिक कहते हैं, ठीक है। Now which is not a, which is now a part of, uh, Clarivate analytic, ये आप नाम याद रखिएगा। The yearly development in impact factor was reported in the Thomson Reuters. Thomson Reuters में हर साल वो डेवलपमेंट बताता है कि इस पर्टिकुलर journals को इतने बार साइट किया गया है। Okay, impact factor is a benchmark for a journal reputation and reflects how frequently peer reviewed journals are cited by the other researchers in a particular year. अब समझ में आ गया कि impact factor एक बेंचमार्क तय करता है कि पर्टिकुलर journal कितने एक साल में कितने बार साइट हुआ है, मतलब अलग-अलग रिसर्चर्स ने उनका कितना रेफरेंसेस दिया है, that is called impact factor. समझिए ना, अगर आपकी चीज़ अच्छी है तो आपको लोग रेफरेंस देते रहेंगे ना।
अब मैं यहाँ पर थोड़ा Predatory journals के बारे में बता रही हूँ जो कि भयानक चलन में आ गया है, हम सब उसकी गिरफ्त में आ चुके हैं। Predatory journals solicit, solicit मतलब क्या होता है कि to ask somebody for money, ठीक है, हम किसी चीज़ से पैसे के लिए कोई चीज़ मांगे। तो predatory journals solicit articles from researchers through practice that exploit the pressure on the researchers to publish. आपके पास देखिए रैंडमली बहुत सारे मेल आते रहते होंगे ना कि आप मेरे यहाँ publish कराइए, आप मेरे यहाँ publish कराइए। When you, uh, email them और when you call them तो आपसे पूछेंगे कि यस सात हज़ार आपको देना होगा, छः हज़ार आपको देना होगा। मतलब कि वो आपको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं कि आप अपने पेपर को हमारे यहाँ publish कराइए। अच्छा, फीचर्स क्या है Predatory journals के कि rapid pay to publish model, ये इस मॉडल पे काम करता है कि तुरंत पे करिए और तुरंत आपके आर्टिकल publish हो जाएंगे। विदाउट रिगरस पीयर रिव्यू, उस पर कोई पीयर रिव्यू नहीं होता है। जैसे मैं अभी बताया था ना कि मैंने अपना बुक रिव्यू, बुक, एक एडिटेड बुक में मैं अपना एक चैप्टर दी हूँ, तो मैंने बताया ना कि चार बार उस पर काम हो चुका है कि आपके अभी ग्रामर थोड़े से कमज़ोर हैं या फिर अभी जो कंटेंट है उसको सही करिए। फिर मैंने भेजा तो फिर आया कि आप प्लेजरिज्म टेस्ट करके भेजिए। फिर मेरे पास वो चीज़ नहीं थी तो बोले कि ठीक है मैं उसको कर दे रहा हूँ। फिर उन्होंने टर्निटिन पे प्लेजरिज्म टेस्ट किया और फिर मुझे पूरे मेरे आर्टिकल पे हाईलाइट कर करके भेज दिए कि इन इन जगह पे प्लेजरिज्म दिख रहा है। फिर मुझे क्या करना होगा, वो सेंटेंस थोड़ा सा चेंज कर देना होगा जिससे कि फिर वो सेंटेंस मैच न करे, तो वो एंटी प्लेजरिज्म हो जाएगा, प्लेजरिज्म फ्री हो जाएगा। तो इस तरह के चीज़ें होती हैं। बट जो Predatory journals होते हैं वहाँ पर इस तरह की कोई व्यवस्था नहीं होती। आपने पैसा दिया, आपके journal छप करके आपके घर आ गए, या फिर जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया होता है उसके थ्रू आपके पास आ गए, ये सारी चीज़ें। फेक एडिटोरियल बोर्ड, उनके जो एडिटोरियल बोर्ड दिखते हैं ना, दे ऑल आर फेक. फिर है fraudulent impact factor. Fraudulent impact factor मतलब दिखाएगा कि सात, सेवन पॉइंट फाइव impact factor है, सिक्स पॉइंट फाइव impact factor है, बट दे आर फॉल्स. ये फॉल्स impact factor होते हैं। जब आप उसको गूगल पे सर्च करेंगे ना तो आपको ऐसा नज़र ही नहीं आएगा। आप मतलब बहुत बेवकूफ़ बन रहे हैं लोग कि जब आप उसको गूगल पे सर्च कर रहे हैं तो पता चला है कि वो journal तो अस्तित्व में ही नहीं है, उसका तो ये, ये impact factor ही नहीं है। ये सारी चीज़ें होती हैं। Journals titles are similar to those. अब वो जो journals के नाम होंगे ना वो वैसे होंगे जैसे कि सच में जो लीगल journals होते हैं वैसे उनके नाम होते हैं। तो ये भी हमें भ्रम में हो जाए, international journal of social sciences ऐसे करके नाम हो जाएगा तो लगेगा कि एकदम सच में लीगल है। मतलब कुछ भी ऐसे मैं अपने मन से बोल रही हूँ, इस तरह के कुछ भी नाम हो जाते हैं।
फिर aggressive spam invitations to submit articles, और आपके पास इतने मैसेजेस आएंगे कि अपने आर्टिकल को पब सबमिट करिए, मैं पब्लिश कर दूंगा, ऐसे ऐसे करके। तो Predatory एक्चुअली मीनिंग क्या होता है? Predatory वर्ड जो है वो साइंस का वर्ड है। वहां पर मतलब होता है कि living by killing and eating other animals, मतलब दूसरे जानवर को या प्लांट्स को मार करके खुद जीवित रहना, इसको Predatory कहते हैं। यहाँ पर उसका मतलब यही है कि using weaker people for his or own financial advantages, की ऐसे कमज़ोर लोगों को पकड़ो, मतलब जो लोग अपने आर्टिकल्स को लीगल journals में नहीं publish करा रहे हैं और उन्हें अपना एपीआई भी शो करना है, उन्हें प्रमोशंस भी चाहिए, उन्हें कहीं पर इंटरव्यू भी देना है, तो उसके लिए ऐसे लोगों को पकड़ो और अपनी फाइनेंशियल फाइनेंशियल गेन करो, ये है। तो Jeffrey Beall ने इस Predatory journals की लिस्ट बनाई थी, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत अच्छी बात है ये कि Jeffrey Beall coined the term predatory publishing, ठीक है, इन्होंने Predatory पब्लिशिंग ये शब्द दिया। Predatory publishing is an exploitative business model which preys upon academic publishing. Okay, समझ में आ गया आपको? आगे यही है, थोड़ा सा Jeffrey Beall के बारे में देख लेते हैं कि he was a Denver librarian, University of Colorado and researcher. जो कोलोराडो की यूनिवर्सिटी है, तो कोलोराडो की कैपिटल है, कैपिटल सिटी है डेनवर, वहाँ में ये लाइब्रेरियन थे Jeffrey Beall, and he published his list of predatory publishers publishers in 2010। और 2010 में, बहुत पुरानी बात नहीं है, 2010 में इन्होंने पूरे Predatory journals की लिस्ट बना दी, मतलब बताया कि ये ये Predatory journals है, कृपया वहाँ पर अपने जो पेपर्स हैं उन्हें ना भेजे। ओके, आफ्टर नोटिसिंग, इन्हों इनको ये कैसे आया, इन्होंने देखा कि मेरे मेल पे लगातार लगातार मेल्स आ रहे हैं और वो मेल्स डिमांड कर रहे हैं कि आप अपने आर्टिकल को सबमिट करिए और आइए मेरे एडिटोरियल बोर्ड को ज्वाइन करिए, ये सारी चीज़ें आ रही हैं। तो उस तरह से उनकी निगाह गई कि ये ओपन एक्सेस जो पब्लिशर्स हैं उनकी एक लिस्टिंग की जाए ताकि जो academicians है उन्हें क्लियर हो। तो ये 2017 में अगेन Predatory journals की लिस्ट है, वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी, आप चाहे तो देख सकते हैं ताकि आप बच सकें इन सारी चीज़ों से। तो वही मैंने लिखा है कि after noticing a large number of emails inviting him to submit articles और join the editorial board of previously unknown journals, he began researching open access publishers or probably uh, probable predatory scholars scholarly open access publishers. Okay, तो मेरे ख्याल से आपको ये अच्छे से समझ में आ गई होंगी। मैंने सोर्स पीछे ही दिया है, उस बुक का नाम Research methodology for the beginners. Basically वो जो बुक है वो साइंस और इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट्स के लिए है, मतलब आगे जब आप पढ़ेंगे तो वो साइंस और इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए, बट जो स्टार्टिंग है वो सभी के लिए है। तो वहाँ से मैंने ये चीज़ लेकर के बनाई। होप आपको ये वीडियो आज की पसंद आई होगी, क्योंकि सिर्फ सोशियोलॉजी के लिए नहीं है, हर स्ट्रीम के लिए है ये वीडियो। और इतना एमए पास आउट बच्चे को इतनी बेसिक जानकारी होनी चाहिए। आप एमए में हैं तो भी आपको ये बेसिक जानकारी होनी चाहिए। होप आपको ये पसंद आया होगा वीडियो। अगले वीडियो में मैं रिसर्च पेपर्स में क्या चीज़ें होनी चाहिए, किन चीज़ों को दिमाग में रख करके आप रिसर्च पेपर बनाएंगे, उन पे वीडियो ला दूंगी, ला दूंगी बेसिक मोस्टली एक या दो दिन में। तो मेरे साथ जुड़े रहिए, मेरी एनर्जी लेवल को ऐसे ही बढ़ाते रहिए, खूब पढ़िए, खूब मस्त रहिए, खूब स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।